नमस्कार मित्रों, om shakti TV चैनल में आपका स्वागत है। आज चर्चा का विषय रखते हैं, सच्ची मेहनत क्या है। मेरे से किसी ने पूछा कि मेहनत हम करते, बहुत मेहनत करते हैं, एक विद्यार्थी बहुत मेहनत करता है, बहुत कुछ पढ़ता लिखता है, लेकिन अगर वो सटीक न पढ़े तो मेहनत बेकार चली जाती है। सटीक क्या है? सटीक का मतलब जो प्रश्न पूरी किताब पढ़ जाए, लेकिन जो वास्तविक प्रश्न खड़े हैं सामने, मेहनत क्या है? परिश्रम। और वो परिश्रम क्या? कुआँ खोदना है। अब कुआँ के तो एक माप है, गोलाई में इतनी कुआँ खोदना है, लेकिन वो मेहनत करता रहे, चारों तरफ खोदता रहे खोदता रहे, कहीं कुछ पता ही नहीं, और उसको नियमानुसार न खोदा जाए तो मेहनत नहीं कहलाती है। सच्ची मेहनत क्या है? सच्ची मेहनत वो है जो नियमानुसार, नीति अनुसार और जो समयानुसार की जाए, उसको सच्ची मेहनत कहते हैं। अगर कोई मजदूर परिश्रम करता है तो उसका एक टारगेट, एक उद्देश्य होता है, हमें इसलिए परिश्रम करना है और ये प्राप्त करना है। अगर खेत में किसान परिश्रम करता है, मेहनत करता है, तो उसका उद्देश्य होता है इतनी बड़ी बुआई करनी है, इतना गुड़ाई करनी है और इतनी। अगर अटेंडम में वो कहीं पर भी मेहनत करने लगे तो उसकी मेहनत सफल, सफल साकार नहीं होती है। इसीलिए तो बहुत से लोग, कोई पूजा करता है, कोई पाठ करता है, कोई मेहनत करता है, लेकिन उसका सटीक फल नहीं मिलता है। हमारा एक लक्ष्य, एक उद्देश्य निर्धारित करना चाहिए जीवन में। सबसे पहले जब ज्ञान आए तो उद्देश्य हमें क्या बनना है, सच्ची मेहनत क्या है। थोड़े दिन डॉक्टरेट पढ़ ली, थोड़े दिन आईपीएस पढ़ लिया, थोड़े दिन आईएएस पढ़ लिया, ये मेहनत नहीं है। मेहनत ये क्या है जिस पे टिके। अगर हमें आईएएस आपने सोच लिया मुझे आईएएस बनना है तो फिर उसी में लगे रहना है, रात दिन परिश्रम करना है, क्योंकि बिना परिश्रम किए, बिना मेहनत किए हुए कुछ प्राप्त नहीं होगा। नकल करके पास होने वाले बहुत कम पास होते हैं, नहीं तो फेल हो जाते हैं, और फेल भी हो जाते हैं तो अकल नहीं आती है नकल की। इसलिए मेहनत को एक साकार रूप देने के लिए हमें प्रयत्न ये करना है कि हमने एक लक्ष्य तय करें कि हमें ये करना है शुरू से। इसीलिए कोई बच्चे, माँ बाप तो कह देते हैं कि हमारा बेटा आईएएस बनेगा, हमारा बेटा डॉक्टर बनेगा, हमारा बेटा, लेकिन आपने क्या कभी अपने बच्चे से पूछा कि वो क्या बनेगा, वो कितनी मेहनत कर पाएगा, उसकी कैपेसिटी क्या है, उसका स्टेमिना क्या है, वो कितना ग्रहण कर सकता है, वो कितना धारण कर सकता है, अगर उसमें नहीं है तो उसको कैसे पैदा किया जा सकता है, और वो भी नहीं है, उस दृष्टि से उस लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए प्रयत्न नहीं करना चाहिए। मैंने देखा है माँ बाप, माता पिता जबरदस्ती बच्चे को पढ़ाते हैं, हमें यही बनाना है, लेकिन बच्चा नहीं पढ़ पाता है, और अंत में क्या होता है, उस मार्ग से च्युत होना पड़ता है। तो सच्ची मेहनत वो है जो व्यक्ति को अपने अंदर कितना, हमारे अंदर, हमारे अंदर बल कितना है, सामर्थ्य कितनी है, हमारी अगर सीधे सीधे भाषा में क्या तो हमारी औकात क्या है, और अगर सीधे भाषा में की जाए तो हम कितना ग्रहण करने की हमारे अंदर क्षमता कितनी और हमारी बुद्धि कितनी है।
बुद्धिहीन तनु जानिके सुमिरऊं पवन कुमार, और बल बुद्धि विद्या देहु मोहि हरहु कलेश विकार। और अगर कमी लगे ना उस मेहनत में, क्योंकि आपको पता है ना परमात्मा का बल, जब आप सच्ची मेहनत के लिए रास्ते पे जाएंगे ना तो वहां पर आपको परमात्मा की छाया मिलेगी। परमात्मा उसी पर प्रसन्न होते जो सच्ची मेहनत, सच्ची लगन और सच्ची मेहनत से कार्य करते हैं। सच्ची मेहनत क्या है कि परमात्मा को स्वरूप धारण करके परमात्मा का नाम स्मरण करते हुए अहंकार न हो कि हम ये कर लेंगे, हम ये करके दिखाएंगे, नहीं, हम कहें हम इस रास्ते पर चलने जा रहे हैं, हे परमात्मा हमें बल, बुद्धि और विद्या प्रदान करें। ये सच्ची मेहनत, सच्ची लगन की बात है। सच्ची मेहनत कैसे? ऐसे होगी। आप किसी भी कार्य करने के लिए चलो, क्योंकि दैव बल, आत्मबल, दैव बल बहुत जरूरी है और वो तभी प्राप्त होगा जब हम जीवन को एक उद्देश्य बना करके परमात्मा की कृपा, राम कृपा राम करन चाहे सोई होई और करही अन्यथा असि नहीं कोई। इसलिए हमें सच्ची मेहनत वो है जो हम पहले से अपने आप में सुधार करें, अपने आप में बल पैदा करें और देखें कि हम क्या कर सकते हैं। उस काम को लगन के साथ में फिर आगे बढ़ते हुए, प्रभु स्मरण करते हुए, माता पिता के आदेश लेते हुए, उनका आशीर्वाद लेते हुए उस मेहनत को अंजाम दें। तब सच्ची मेहनत होगी, तब कार्य पूर्ण होगा, तब कार्य होगा। और अगर कुछ अन्यथा इस प्रकार से करते रहेंगे तो हमें दिशा नहीं मिलेगी, दशा नहीं बदलेगी और तब हमारी सच्ची मेहनत नहीं गिनी जाएगी। धन्यवाद, नमस्कार।